Hello friends, welcome back to our channel. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप लोग किस तरह से अपने लैपटॉप में आ, हिंदी को टाइप कर सकते हो। कभी कभार क्या होता है, हम लोगों को रिक्वायरमेंट पड़ती है कि हम लोग जो है हिंदी में लिखें, तो उस केस में आप किस तरह से हिंदी में टाइपिंग कर पाओगे बहुत ही इजीली स्टेप्स में। उसके लिए आपको हिंदी की टाइपिंग आना ज़रूरी नहीं है, आप इंग्लिश की टाइपिंग से ही काफ़ी अच्छी जो है हिंदी लिख सकते हो। जो भी चीज़ें आप इंग्लिश में लिखोगे वो जो है हिंदी में कन्वर्ट हो जाएंगी। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैं आपको किस तरह से आ, क्या चीज़ जो है आप इस वीडियो को देखने के बाद में आप किस तरह की हिंदी जो है लिख पाओगे। तो जैसा कि आप देख सकते हो, मैं यहाँ पर आपको इंग्लिश में पहले टाइप करके दिखाता हूँ कि जैसे कि मैं टाइप अगर कर रहा हूँ हेलो, तो मैं यहाँ पर इंग्लिश में जो है टाइप कर रहा हूँ हेलो कैसे हो। तो जैसा कि आप देख सकते हो, मैंने यहाँ पर इंग्लिश में टाइप किया और यहाँ पर एज it is type तो इंग्लिश में हुआ है, लेकिन इसको पढ़ोगे तो ये साउंड जो है हिंदी में करेगा। ठीक है, अगर मैं इसको इंग्लिश में टाइप करूं और टाइप जो है ये हिंदी में हो, तो वो अगर मेरे को करना है तो वो कैसे करेंगे इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और आउटपुट रिजल्ट कुछ इस तरह से होने वाला है। इसमें आपको कोई भी जो है सॉफ्टवेयर download करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई एक्सटेंशन download करने की ज़रूरत है। मैं आपको सिंपली सेटिंग्स बताऊंगा, उनको आप कर लोगे तो आप इजीली जो है इंग्लिश में टाइप करोगे और हिंदी में आपका लिखता हुआ जाएगा। और अगर आपको इंग्लिश में भी चाहिए तो नीचे जो है ऑप्शंस आ जाया करेंगे, तो आप वो वर्ड सेलेक्ट करके उसको इंग्लिश में भी ले सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, मैं जो है देखो इंग्लिश में टाइप कर रहा हूँ हेलो, ठीक है, और मैंने जैसे ही स्पेस दबाया तो यहाँ पर आप देख सकते हो हेलो जो है हिंदी में टाइप हो गया। ठीक है, हेलो, और मैं यहाँ पर देखो इंग्लिश में टाइप कर रहा हूँ कैसे हो। ठीक है, जैसे ही मैं इंग्लिश में टाइप करता हूँ तो यहाँ पर जो है मेरे पास में हिंदी के सारे ऑप्शंस आते हैं और नीचे जो है इंग्लिश में भी सेकंड नंबर पे वर्ड आ जाता है। अगर मेरे को इंग्लिश में चाहिए तो वो भी मैं ले सकता हूँ, तो मेरे को ये चाहिए। और अगर मैं फुल स्टॉप लगाता हूँ तो यहाँ पर आपको फुल स्टॉप का सिंबल मिल जाता है और यहाँ पर विराम चिन्ह का भी सिंबल मिल जाता है। तो इस तरह से आप जो है अपने कंप्यूटर में भी सेटिंग करके इसको हिंदी की टाइपिंग को ईजिली लिख सकते हो। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको बॉटम साइड, राइट साइड में बॉटम पर जाके ये जो लैंग्वेज प्रेफरेंस का सिंबल है, ये जो ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आपको इस पर क्लिक करोगे तो आप जो है लैंग्वेज की जो सेटिंग्स हैं वहाँ पर पहुँच जाओगे। यहाँ पर पहुँचने के बाद में आपको यहाँ पर विंडो डिस्प्ले लैंग्वेज यहाँ पर आपको विंडे विंडो डिस्प्ले लैंग्वेज का ऑप्शन मिल रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर आपका इंग्लिश का होगा और यहाँ आपको ना प्रेफर्ड लैंग्वेज का एक ऑप्शन मिलेगा, उसमें जो है ऐड ए लैंग्वेज का एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसके नीचे देख सकते हो आपके कंप्यूटर्स में जो है इंग्लिश का एक ऑप्शन यहाँ नीचे शो कर रहा होगा। नीचे देखो मैंने यहाँ पर हिंदी का ऐड कर रखा है। इसी तरह से अगर आपके में हिंदी ऐड नहीं हो रखा होगा तो आपको क्या करना होगा, ऐड ए लैंग्वेज पर क्लिक करके यहाँ पर आपको हिंदी टाइप करना होगा। हिंदी जैसे ही आप टाइप करोगे तो वहाँ पर आपका जो कीबोर्ड है वो जो हिंदी का ऑप्शन है वो आ जाएगा और उसको क्लिक करके आप उसको ऐड कर सकते हो। जैसे ही आप ऐड करोगे तो यहाँ पर आपका हिंदी का ऑप्शन ओपन हो जाएगा, ठीक है। ओपन होने के बाद में आपको क्लिक करना है नेक्स्ट ये ऑप्शंस पर, ठीक है। और यहाँ पर लैंग्वेज पैक इंस्टॉल यहाँ पर मैंने इंस्टॉल कर रखा है। अगर आपके में नहीं हो रहा होगा तो यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा होगा, उसको इंस्टॉल कर लेना और राइट हैंड राइटिंग का भी इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपको क्या है, हिंदी लैंग्वेज के अंदर कीबोर्ड्स का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको ना हिंदी लैंग्वेज के अंदर कीबोर्ड्स के टाइप्स मिलते हैं कई सारे, उनमें से आपको एक सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर आप ऐड ए कीबोर्ड करोगे तो यहाँ आप देख सकते हो कि बहुत सारे जो हिंदी के कीबोर्ड्स हैं वो अवेलेबल हैं। तो आपको मैं जो सजेस्ट कर रहा हूँ वो हिंदी जो कीबोर्ड है इसको आपको क्लिक करना है और ऐड कर लेना है। इसको आप जैसे ही ऐड करोगे तो आप जो है हिंदी में इंग्लिश में टाइप करोगे और हिंदी में आपकी जो कुछ भी टाइप करोगे वो लिख जाया करेगा, ठीक है। अगर आपका ये हिंदी फॉन्टिक वाला जो ऑप्शन है वो अगर नहीं आ रहा है तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको इधर जाके आपकी जो कंप्यूटर्स की सेटिंग्स हैं वहाँ पर जाके आपकी जो विंडो है उसको आपको अपडेट करना होगा। आपके सेटिंग्स में जाके अपडेट एंड सिक्योरिटी पर जाके आपको यहाँ पर जो विंडो का जो अपडेट है उसको अपडेट कर लेना और जैसी विंडो अपडेट हो जाएगी आप अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना और जैसे ही आप रीस्टार्ट करोगे और फिर से अपनी लैंग्वेज को ओपन करोगे तो यहाँ पर आपका जो फॉन्टिक वाला जो कीबोर्ड है वो भी शो होने लगेगा, ठीक है। और याद रहे कि यहाँ पर जो पैक अगर लैंग्वेज पैक है और ये आपने इंस्टॉल कर रखा हो तो इसके बाद में आप जो है इस तरह से लैंग्वेज लिख पाओगे। सो hope करता हूँ ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में इसको शेयर करें और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे कि आपको रेगुलर updates मिलते रहें। Thank you for watching this video.